सासिगल दोस्तों आफ सब्दा स्वागत है पंजाबी क्लाश चैनल दे विच तो ग्यार्मी जमात वाले यांदा जड़ा होन अगला पेपर है ठीक है जी ओ है होन दास्तरीक नूँ ते जड़ा है जर्नल इंग्रेजी दा जर्नल इंग्लिश दा ते सारे स्ट्रीम जड़ने इंग्लिश दा फाइनल मोडल सेंपल टेस्ट पेपर जो की पूरी तरह हल कीता है ठ्वाडी सूल देले इंग्लिश दा हना ज्यूरू कर देना चैनल नूँ जुरू सब्सक्राइब कर लेना वीडियो नू लाइक कते शेर बी जूरू कर देना ता जो बगी विदियार्थ हैं तक विए पेपर पहुंच वे इस तो लावा तुसी सा डिनाल जुड़ सकते हो साड़ा टेलीग्राम चैनल है पंजाबी क्लास दे ना दियोते ओधा लिंक के हेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स दे दता है लिंक टे क्लिक करके तुसी सा डिनाल चैट भी कर सकते हो ठीक है ज तुसी उत्ते सा डिनाल जुड़के लेटेस्ट इंपर्मेशन सा डिली उत्तों हमीशा प्रापत कर सकते हैं अपने लिए तो दोस्तों शुरू करते हैं मॉडल टेस्ट पेपर क्लास 11 सब्जेक्ट जर्नल इंग्लिश टाइम 3 आवर्स नंबर ने 80 सेक्शन ए सब तो पहला है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन नंबर वन रीड दा पैसेज गिवन ब्लोव एड आंसर दा कोश्चन्स डाइट फॉलोउज बच्चो मैं इते पहले नहीं पढ़ांगा क्योंकि विडियो बहुत जादा लंबी हो जानादी है विद्यार्थी पूरी विडियो नहीं देख दे है सो इदा हाल असी हमेशा दाज देया हेठा डिस्क्रिप्शन बॉक्स देविचे पेपर दा लिंक देता हुया है लिंक दे क्लिक करके जिड़ा है तुसी यह पेपर डाउनलूड कर सकते हो ते राम नाल बैठके पढ़ सकते हो मैं उन फटा-फट अंसर पढ़ दा है सब तो पहला वाट शुड़ सिविलाइज पीपल दू सो नीचे चार आप्शन आने इदा अंसर है दे शुड़ फाइंड साम पीस्फुल वे तू सैटल दियर डिस्प्यूट नमबर तू अकॉर्डिंग तू पैसेज वाट दाज माइट इस राइट मेंस आंसर दे परसन फू विंस थिंक्स हिंसेल्फ तू वी राइट तो यहां अंसर है बी ऑप्शन अग्य है नमबर तिन अवर एज हैस फॉट टू डैश वार इन हिस्ट्री यहां आई आईगा ग्रेटस्ट नमबर बी अग्य है नमबर चार civilized people do not indulge in डैश यहां आउप्शन किलिंग नमबर पंच now people don't fight and kill each other in डैश आंसर है सी स्ट्रीट नमबर छे people fight to settle डैश यहां आउप्शन है बी डिस्प्यूट अग्य है नमबर सेवन true and false है दसना है today people don't fight and kill each other in स्ट्रीट आंसर है true अग्य है नमबर आथ the saying is that the side which has killed most has won answer true अग्य है नमबर आउ what is fighting means according to this paragraph answer fighting means killing and civilized people out to be able to find some way to settle their dispute number 10 what nations and countries have not learned yet answer nations and countries have not learned to do this yet and still behave like savages so उस्तो बाद है बी ऑप्शन है read the passage following passage and answer the question that given blow so एक होर passage है so दे अंसर देने है निता जिस्ट वाचंदर बोस्ते है टोड़े लेसन दे वेच होई है इस पेपर दा लिंक देता है click करके download करके रामनाल पढ़ सकते हो ठीक है जी so अग्य है number 1 his army fought many battles against the dash army so एदा आंसर है A. British अग्य है number 2 which slogan सुभाष चंदर बोस गिव टू इस कंट्री मैन answer give me blood and I will give you freedom again number 3 why did people call boss as Nita ji so again number 3 why did the people call boss as Nita ji answer because he led them to right path yeah lead them to right path number 4 what did he organize why answer he organize Indian national army to fight against British army number 5 to fight with British armies Subhash Chandra Bose organize which army answer है Indian national army again number 6 match the words in column A with their meaning in column B so effort दा आएगा endeavor write दा आएगा correct so again section B so again section B writing so नीचे दो है पढदे हा advertisement है ठीक है जी so दूसरा है notice so पहला है you are the student secretary of your school you are asked by the principal of the school to inform student of class 8th to 12th about an international school debate competition to be held in your school on 12th March 20, 20, 23 whatever draft a suitable notice for the same you can notice लिखना है तुसी भी तुसी स्कूल दे सेक्टरी हो principal ने तुआनो इन्फॉर्म किता कि अठ्मी क्लास लेके बार्वी जमाता के inter-school debate competition है so तुसी जड़ा है notice लिखना है notice board दे ले जाँ फिर option है you are Rohan of Kalash Nagar Amrishar you have get a foreign assignment foreign assignment would be going abroad soon you have a television set and a referee generator to sell draft a suitable advertisement to be published in the classified column of the Times of India Delhi so तुआनो foreign assignment दे ले बार जाना पहना है वदेश so तुआड़े को television है तेकर refrigerator है so तुसी Times of India दे वेच तुसी एक advertisement देनी है उन्हानो बेचन दे ले so दोना जो कोई भी करना है so सब तो पहलना सी कर दे है so तुसी फॉरन जा रहे हो so advertisement दे लिखनी है दा आएगा for sale the video con television set and calvinator refrigerator both of 219 model in excellent condition on going abroad shortly intending buyer may please contact rohan 201 kalashnagar amrisar जाफिर जेड़ी उपर दस्ती सिगी भी सुसी स्कूल दे student secretary हो ते अठमी तो बार्मी ता competition inter school debate competition दे लई जेड़ा है तुसी notice लखना है so उस तो बात पार दे है बच्चे हो so जेडी दस्ती सी की you are a school secretary school दे school secretary हो बच्चे आँ दे so अठमी तो बार्मी था कि inter school debate competition है so ओ दे लई जेड़ा है तुसी notice लगाना है so शुरू कर दे है notice 8 मार्थ ट्रीक so बच्चे यथे हमेशा की करना है देखो यथे 12 तरीक देती होई है notice दी so जेड़ा notice होंदा है notice जिदनो competition होए उद्दन नहीं लगदा उत्तो कटोगट ते नहीं चार दिन पहला लगदा है so जेडी भी तरीक देती होईगी तो कटोगट चार दिन पहला दी तरीक पहुणी है जेड़ा उते 12 मार्च देती है असी पाई है 8 मार्च ठीक है जी ताँ जो student हो competition ली पता लग जोए 8 मार्च springdale public school खना an inter-school debate competition for the student of class 8th to 12th will be held in our school on 12th मार्च 20 the topic of the debate will be caste based reservation those who want to take part in the debate should give their name to the undersigned within 3 days Harmindar Singh student secretary ठीक है जो इस तरह करना है तो अगे है नमबर 3 imagine you are a remesh you live in Jalander model town जो भी address है write a letter to a friend congratulating him on winning a scholarship जाँ फिर imagine ए चरदने है write a letter of condolences to your friend who has lost his father तो उपर तुसी अपने friend नो congratulation करना है scholarship लेहिते थले सोग पतर लिखना है अपने दोस नोना पिता जीदे गुजर जानते तो बच्चे वए लिखे हुए है चंगी तरह देख लेड़ा एक वरी मैं फिर दाजन नहां hit a description box दे विच लिंक देता है link दे क्लिक करोंगे paper खोल जाएगा राम ना बैठके तुसी पढ़ सकते हो यह पूरी लैटर मैं नहीं पढ़ाँगा क्योंके वीडियो अलड़ी काफी लंबी हो चुकी है तो इसे तरह ही दूसरी प्रितपाल हो तुसी तो अपने दोस दा फादर है उना दी डेथ हो चुकी है ओदे ले कंडॉलसन्स याने की सोब पतर लिखना है अपनिया तो अगे है नंबर ट्रासलेट दा फॉल्मिंग सेंटेंस इंटू पंजाबी चूज अ करेक्ट ऑप्शन शीला वेल हैव बिन सिंगिंग सिंस मॉर्निंग यह पंजाबी दसनी है इसे तरह ही बाकियां दी भी पंजाबी दसनी है ठीक है जी तो पहला उपर तुसी English टू पंजाबी करना है फिर तुसी पंजाबी टू English करना है यह दोन्ने दो दो नंबरा आंदेहान मतल टो नंबरा देहान ठीक है जी अग्या है डू अज्टटेड ग्रामर यह ट्रॉड़ी ग्रामर शिरू होंदी है सो यह तो सी देख लेना क्योंकि grammar exactly यह नहीं आंदी हुंदी है तो जिदा उपर stable determinant लिखा है तो determinant याद होने चाहिए थे हुंदेगी है तो एक वरी जरूर देख लेना ठीक है जी तरह यह देविच आएगा इन विच ऑफ फॉल्विंग सेंटेंस दा वर्ड चेंज इस यूजड ऐस नाउन वर्तिया गया है चेंज किते ओदसना है फिरा फिल इन दा ब्लैंक सुटेबल टै ठीक है जी तो भी लिखे हुए हान फिरा चेंज दा वाइस रानुपता है फिर आएगा चेंज दा नरेशन सारे इक वरी देख लेना चंगी तरह उस्त बाद आएगा ट्वाड डाउन सेक्शन सी लिटरेचर दा तो आंसर दा फॉल्विंग कोश्चन सो दास सान गे एक एक इन लिबर्टी इदा अंसर आएगा discipline अगे है true false on 6th August 1945 an autumn bomb atom bomb dropped on Hiroshima so the first atom bomb लेसा इदा अंसर है true अगे है number 4 how many visions does Dr. Klum have for India a president speak चो एदा अंसर है three visions number 5 the brave officer killed two enemy soldier in a hand to hand dash combat और wrestling इन दोना चो इदा आएगा combat अगे है number 6 इवी true है false है millionaire lesson जो है new millionaire lesson जो है Mr. Barson Hosberg was one of the richest man of Europe answer है true अगे है number 7 how old was Tambu the tiger internal lesson जो है दा answer है B option 12 year old अगे है number 8 the story an astrologer's day is written by dash इदा answer है arcane rhinel अगे है number 9 what did Sanju sell to the villagers इदा answer है salt and oil अगे है number 10 why had Raheem Khan beaten Ramus child इदा answer है इस पैरो वेले लेसन चो है दा है for throwing stone at his auction again number 7 read the given lines below and answer the following question so नीचे थानू बचे ओ दो स्टेंजे देते होंगे दोना चो चुवाइस है जेड़ा भी थानू चंगी तरह आंदा होया तुसी कर लेना है है so पहला पढ़ दे है I heard a thousand blended notes while I while in a grove I state reclined in that sweet mood when pleasant thoughts bring sad thoughts to the mind so इदा answer है पहला question है give the name of the poem and the poet answer the name of the poet poem is lines written in early spring and answer and the name of the poet is William words words again number two where is the poet sitting answer he is sitting in a grove number three what does he hear answer he hears number less sweet sound they are as sweet as the harmonious notes of music number four give the rhyme sentences of the given standard above so अग्या है फिर है सो यह तुसी देख लाना तुम अलड़ी दस्या है हीटा डिस्क्रिप्शन बॉक्से विच लिंक देता है सो उत्हों तुसी डाउनलोड करके पढ़ लेना है सो अगे वाद दे हैं इदा ही भी पोर्शन है राइट दा सेंट्रल आइडिया ऑफ दा पोएम सो नीचे दो दितिया होन गया दोना जो को एक करना है जिदना कनफेसेंजन ऑफ बॉन स्पेक्टेटर जा फिर दा लिटल बैक बॉई जेडा भी ठाउनु चंगी तरह आंदा है तुसी कर लेना है इकुली फॉर आल थिंक्स एंड पर्संस सिमिरली गॉड गॉड गिवस वार्मस ओफ इस लव तो आल क्रेचर विदाउट अनी दिस्टिंक्शन में शुड अल्सो लर्ण तू बियर दा बीम्स ओफ लव इन इस हार्ट इस हुड लव मैं ओफ आल कास्ट कलर एंड क्रीड़ सो अगे है आंसर एनी थ्री इन अबाउट फॉर्टी तो फिफ्टी वर्ड सो नीचे था उनुछे प्रशन दित्ते होंगे चे यहां चो तिन करने हन सो मैं अब कोश्चन पढ़ांगा होन वीडियो लंबी हो गई है सो पहला है वाट इस डिसिप्लेन लिबर्टी एंड डि यहां इन मौन तोनी मौन तोनस सिंक सॉंग दी पोट्रेट अफ लेडी दे विच हो है नमबर चार वाई दिड शी राइट पोस्ट कार तो तलको गेंडर बाइस दे विच हो है तेरा है नमबर पंज वाट दस अऊथर से अवाट इंटरनल वार्स अट इस लेशन चो है ते प्रेजिडेंट स्पीक लेशन चो है सो बचे वो एदे विच हो छे आणगे छी हां चो जेड़े तेन ठाउन जंगी तर आंदे हो तुसी कर लेने हां अगे है नमबर नाइन राइट अनी टू शॉर्ट आंसर टाइप कॉश्चन फॉर्टी तो फिफ्टी वर्ड ए दो दो नमबर आंदे हां चार आंगे चार आंचो दो करने हां सो मैं कॉश्चन पढ़ दा है आंसर दे लिए ओ लेड़ी तो लिंक देता है लिंक दे क्लिक करोंगे पेपर डाउनलोड हो जेगा रामना पढ़ लेना ठीक है जी नमबर वन वाट कंडिशन डिट दा करनन ले डाउन फोर लेटिंग हुगी हुगी ही इंगेज टू लॉरा दा मॉडर मिलीनेर लेसन चो है तरह नमबर टू वियर डिड़ी सेट एवरी डे अस्ट्रॉलिजर दे तो है नमबर तिन वाट वाट वाज रहीम खान अपू अपू अकूपेशन चो है तरह नमबर चार वाट वाट दा प्रॉबलम ऑफ जुमान शेक ओल्ड आंट दा पंच परमेश्वर चो है तो चारां चो जेड़े दो चंगी तर आंदे हो तुसी कर लेओ अगे है नमबर दास आंसर दा कोश्चन सेन 60 to 70 वर्ड राइट अ क्रेक्टर स्केच्च अफ ग्रेंड मदर इन दा पोट्रेट लेडी और वट इस क्लाम सेकेंड वेजन फॉर इंडिया तो दुना चो जेड़ा चंगी तरह आंदा हो है तुसी कर लेना है तो अगे वाद दे हैं अगे है नमबर ग्यारा लास्ट आइट वाड़ा है आंसर दा कोश्चन इन 60 to 70 वर्ड तो पहला है राइट अ ब्रीफ रा लेड़ा चंगी तरह आंदा है तुसी देख लेना फिर दास देंदा हां हेटा डिस्क्रिप्शन बॉक्स लिंक देता है लिंक ते क्लिक करोंगे पेपर ट्वाड़ी सामने खुल जाएगा राम नाल बैठके तुसी उन्हों पाड़ लेना बार बार स्क्रीन शॉट लेंद किता है ठाड़ी सूलों देलेही मिल देहां नवी वीडियो देविच नमा पेपर लेके ताथ तक लेही आनवाड़